नमस्कार दोस्तों, आज है 25 जुलाई और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल रॉयल एमपी में, जहां पर आप सुनते हैं Madhya Pradesh की सभी महत्वपूर्ण खबरें। खबरों की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। Madhya Pradesh उपचुनाव पर अभी भी है सस्पेंस बरकरार, चुनाव आयोग की प्रवक्ता ने कहा सही समय पर तारीख घोषित करेंगे। आईटीआई में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग 31 जुलाई तक कर सकते हैं। दसवीं के परिणाम देरी से आने के कारण तारीखें बढ़ाई गई हैं। और Madhya Pradesh अनलॉक दो का चौबीसवां दिन, राज्य में 24 घंटे में आठ नए केस मिले, 10 की मौत हुई। भोपाल में कल देर रात से लॉकडाउन, ग्वालियर की सीमाएं तीन दिन के लिए सील। और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका के परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति दी जाए। खबरों की शुरुआत करते हैं विस्तार से। पहली खबर है Madhya Pradesh में चल रहा उपचुनाव को लेकर सस्पेंस पर। उपचुनाव होना है Madhya Pradesh में, जिसमें अभी भी सस्पेंस बरकरार है। बैठक के बाद निर्णय लिया गया है, देश भर की छप्पन खाली सीटों पर उपचुनाव होना है। नियमानुसार सीट रिक्त होने पर छह माह के भीतर उपचुनाव कराया जाना चाहिए। Madhya Pradesh में उपचुनावों को लेकर सस्पेंस अभी भी बरकरार है। शुक्रवार को हुई चुनाव आयोग की बैठक में Madhya Pradesh समेत देश भर की छप्पन विधानसभा सीटों तथा एक संसदीय सीट पर उपचुनाव कराने का फैसला तो किया है, लेकिन तारीख तय नहीं हुई। आयोग की प्रवक्ता शेफाली शरण ने बताया, उपचुनाव की तारीख उचित समय पर घोषित की जाएगी। Madhya Pradesh में 27 सीटों पर उपचुनाव होना है। अधिकांश सीटों पर सितंबर तक चुनाव कराए जाने हैं। आयोग ने कल कहा था कि चुनाव आयोग की शुक्रवार को होने वाली बैठक में इन सीटों के उपचुनाव के बारे में विचार किया जाएगा। आयोग के अनुसार 22 जुलाई को आयोग के वरिष्ठ प्रधान सचिव सुमित मुखर्जी द्वारा जारी विज्ञप्ति से मीडिया में भ्रम की स्थिति पैदा हो गई थी, इसलिए उन्होंने कल स्पष्ट किया कि आठ विधानसभा क्षेत्रों के उपचुनाव के बारे में जो फैसला लिया गया था वह एक विशेष परिस्थिति में लिया गया था। अगली खबर है, आईटीआई में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग 31 जुलाई तक कर सकते हैं। Madhya Pradesh में आईटीआई में प्रवेश के लिए 31 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ा दी गई है। अगस्त 2020 से प्रारंभ नए शैक्षणिक सत्र में शासकीय एवं निजी आईटीआई में प्रवेश की ऑनलाइन प्रक्रिया की जा रही है।
शासकीय अथवा प्राइवेट आईटीआई में प्रवेश के लिए अभ्यर्थियों को रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग कराना अनिवार्य होगा। संचालक कौशल विकास एस धनराजू ने बताया कि अब तक लगभग इकसठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रजिस्ट्रेशन और पचपन हज़ार सात सौ पचपन अभ्यर्थियों ने चॉइस फिलिंग की है। इस सत्र में अन्य राज्यों के आवेदकों के प्रवेश की व्यवस्था निर्धारित की गई है। एमपी ऑनलाइन के रजिस्ट्रेशन तथा गलती सुधार एवं इच्छुक संस्थाओं में व्यवस्थाओं की प्राथमिकता के क्रम का विकल्प तथा चॉइस फिलिंग में गलती पोर्टल पर सुधार सकते हैं। अगली खबर है राज्य में कोरोना को लेकर। Madhya Pradesh में 24 घंटे के अंदर आठ नए केस मिले। भोपाल में 144, इंदौर में निन्यानवे पॉजिटिव शामिल हैं। इसके साथ ही अब राज्य में कोरोना की संख्या बढ़कर पच्चीस हज़ार चार सौ चौहत्तर हो गई। वहीं गुरुवार को 10 लोगों की मौत भी हुई। 523 लोग ठीक होकर अपने घर भी लौटे। प्रदेश में अब तक संक्रमण से 632 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। राजधानी में दो दिन बाद शुक्रवार को संक्रमितों की संख्या में मामूली कमी देखी गई। बुधवार को एक सौ छियानवे, गुरुवार को 190 पॉजिटिव मिलने के बाद शुक्रवार को 144 पॉजिटिव केस मिले। इसके साथ ही भोपाल में संक्रमितों की संख्या पाँच हज़ार के आंकड़े को पार कर गई। अब तक यहां पर पाँच हज़ार अड़सठ संक्रमित मिल चुके हैं। एक सौ उनचास मरीजों की मौत भी हो चुकी है। भोपाल शहरी क्षेत्र में कल रात आठ से चार अगस्त तक लॉकडाउन लागू कर दिया गया। इस दौरान रक्षाबंधन और ईद उल जुहा का त्यौहार भी सार्वजनिक रूप से मनाया नहीं जा सकता। इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर सब कुछ दस दिन तक बंद रहेगा। सीहोर शहरी क्षेत्र में 28 तक के लिए सील कर दिया गया। यहाँ पर अब मरीजों की संख्या 125 पहुँच गई है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका के परिजनों को अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। महिला बाल विकास मंत्री श्रीमती इमरती देवी ने जानकारी देते हुए बताया कि राष्ट्रीय राज्य स्तरीय आपदा प्रबंधन अधिनियम के अंतर्गत यदि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका की ड्यूटी लगाई जाती है और इस दौरान उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार की महिला सदस्य को आंगनबाड़ी कार्यकर्ता या सहायिका के पद पर नियुक्ति दी जाएगी। उन्होंने कहा कि वर्तमान में सर्वव्यापी महामारी कोविड 19 में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता भी कोरोना योद्धा के रूप में कार्य कर रही हैं। यह निर्णय लिया गया कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका कोविड 19 के दौरान कर्तव्य पालन करते हुए दिवंगत होने पर भविष्य में राष्ट्रीय राज्य स्तरीय आपदा घोषित होने पर अगर उनकी ड्यूटी लगाई जाती है और इस दौरान उनकी मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार की महिला सदस्य निर्धारित अर्हताएं पूर्ण करती है तो ऐसी स्थिति में नियुक्तिकर्ता अधिकारी बाल विकास परियोजना अधिकारी द्वारा उन्हें सीधे नियुक्त किया जाएगा।
आज की खबरों में इतना ही। उम्मीद है आपको Madhya Pradesh न्यूज़ पसंद आ रही होंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कल मिलते हैं, धन्यवाद।